Hello everyone, very good morning. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं हिना नैथानी आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइज आज हमारी अगेन Plant Pathology की क्लास है। तो जितने भी स्टूडेंट्स IBPS RRB examination की प्रिपरेशन करने वाले हैं, आज, आज का सेशन उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके IBPS RRB के SO के एग्जामिनेशन में बेटा agriculture बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसमें आपको agriculture का, agriculture के म-, जो मेजर सब्जेक्ट हैं उनको बहुत अच्छे से कवर करना है, जिसमें plant pathology is one of those subject. Very good morning Sharad, very good morning guys. तो चलिए जल्दी से हमारा आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है बेटा, Agriculture Adda247 के चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर, कर लेना है, ताकि चैनल की जो इम्पोर्टेंट क्लासेस हैं, जो भी आपके फैकल्टीज डिफरेंट सब्जेक्ट की क्लासेस ले रहे हैं, वो आप तक पहुँच सके और आपको भी उन सेशंस का बेनिफिट हो सके। तो चलिए बच्चों जल्दी से हमारी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले addda247 के मोबाइल एप्लीकेशन को भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि जब आप addda247 के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो बेटा, तो इसमें आपको फ्री कंटेंट प्रोवाइड करा जाता है, जैसे आपकी फ्री पीडीएफ्स हो गए कुछ, इसके अलावा आपकी फ्री क्विजेस यहाँ पर आपको मिलती हैं, स्पेसिफिक सब्जेक्ट वाइज क्विजेस भी आपको यहाँ पर मिलती हैं। तो इसके लिए आप ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है क्लास से रिलेटेड, या कोई टॉपिक है जो समझ में नहीं आ रहा, आप पूछना चाहते हो, तो उसके लिए भी क्वेरी, उसके रिगार्डिंग भी जो क्वेरी है आप ऐप पर, ऐप पर, ऐप को उसके लिए आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे ही आप ऐप को इंस्टॉल करोगे तो इसमें आपको डायरेक्टली, अ, कम्युनिटी का ऑप्शन मिलेगा सबसे नीचे की तरफ। तो बेटा इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। और ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आप डायरेक्टली वहाँ से कम्युनिटी पर आ सकते हो। जैसे ही आप agriculture चूज़ करोगे तो कम्युनिटी पर आपको बाय हिना मैम दिखेगा, तो वहाँ पर आप अपने डाउट्स डाल सकते हो। तो very good morning Sharad, Niharika, Tarun, very good morning guys. तो चलिए जल्दी से आज का हमारा सेशन स्टार्ट करते हैं Plant Pathology का। तो बच्चों सबसे पहले सब फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, uh, who is the father of modern plant pathology and father of Indian mycology is. तो बेटा आपको ये बताना है कि father of modern plant pathology कौन है, इसी के साथ साथ फादर ऑफ माइक-, इंडियन माइकोलॉजी कौन है। तो जल्दी से बताइए बच्चों राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। बीबी मुनकर हैं, या फिर ईजी बटलर हैं, या फिर जेएफ दस्तूर हैं, या फिर सदाशिवम होंगे। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा एक बार जल्दी से बता दीजिए। Very good, very good noon, uh, Boni Jhansi, Tarun Patel, very good morning, very good morning, very good noon. <laughs> चलो तो जल्दी से बच्चों, अ, राइट आंसर कीजिए कि क्या सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का। और यार फटाफट से सेशन को शेयर भी कर दो, आज बहुत कम बच्चे आए हैं सेशन में, ऐसा क्यों?
हाँ ओके, शरद का भी आंसर आया है ए, अमन भी आंसर करे हैं ए, बोनी झांसी का ए आंसर आया है, निहारिका ने भी ए आंसर किया। Okay, Tarun Patel, Butler, okay. तो बेटा देख लेते हैं इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर है डेफिनेटली आपका ईजे बटलर। तो बेटा ईजे बटलर को हम क्या बोलते हैं? Father of plant pathology in India, ठीक है। इंडिया में Plant Pathology के फादर कौन है? ईजे बटलर है, ठीक है। इन्होंने बहुत सारी चीज़ों में कंट्रीब्यूशन दिया है, जैसे पाउडरी मिल्ड्यू के बारे में भी इन्होंने बताया है, ठीक है, और भी बहुत सारे डिजीजेस के बारे में इन्होंने आइडेंटिफाई किया था, उनके बारे में बताया था। तो इसलिए हमारे father of plant pathology India में जो है वो है ईजे बटलर। लेकिन बच्चों अगर हम बात करते हैं father of Indian mycology, mycology मतलब फंगस की स्टडी। तो बेटा माइकोलॉजी क्या होती है? हमारी फंगस की स्टडी होती है, है ना। तो ये जो फंगस की स्टडी है बेसिकली इंडिया में अगर हम फादर ऑफ माइकोलॉजी की बात करते हैं तो वो भी हमारे कौन है? वो भी हमारे ईजे बटलर हैं। Clear? Very good morning Yogendra, welcome in the session बेटा। तो डेफिनेटली आपका आंसर हो जाएगा ईजे बटलर। चलो आगे चलते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन है आपका, who said the TMV is rod shaped virus. बेटा किसने कहा था कि टीएमवी रॉड शेप्ड वायरस? सॉरी, हाँ, very good morning Diksha, Shailendra, very good morning guys, welcome in the session. चलो अब मुझे जल्दी से बता दो बेटा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। किसने बताया था कि टीएमवी यानी कि जो टोबैको मोज़ेक वायरस है, जिसको सबसे पहली बार देखा गया था टोबैको मोज़ेक वायरस, ये वायरस रॉड शेप्ड होता है, यानी कि इस वायरस का शेप कुछ इस तरीके से होता है। तो ये किसने बताया था? जैसे मैंने आप लोग को बैक्टीरिया में भी बताया कि डिफरेंट टाइप के शेप होते हैं, कुछ इस टाइप के कोकाई शेप होते हैं, कुछ इस टाइप के शेप्स होते हैं। तो बेसिकली किसने बताया था कि टीएमवी का जो शेप है वो रॉड शेप्ड होगा? बताओ बेटा। हाँ, निहारिका का आंसर आया है सी, ठीक है। अ, शैलेंद्र राजपूत का भी आंसर आया है सी। हाँ, very good morning Rajesh, welcome in the session बेटा। अ, योगेंद्र का भी आंसर आया है सी, ठीक है। तो बेटा अमित धव, अमित धवले सी, ठीक है। शरद का भी आंसर आया है सी, ओके। तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कौचे। तीनों ने ही बताया था, तीनों जो आपके प्लांट पैथोलॉजिस्ट थे इन तीनों ने ही, सॉरी स्टेनले ने नहीं बताया था, बाकी जो, अ, ये आपके फॉकच थे, कौचे थे और रस्का, इन तीनों ने ही बताया था कि टीएमवी यानी कि जो पहला वायरस है, पहला आरएनए वायरस है बेटा टोबैको मोज़ेक वायरस, जिसके बारे में पता चला था, जो कि मोज़ेक इन्फेक्शन कॉज करता है, मोज़ेक डिजीज कॉज करता है। तो ये जो पैथोजन है बेटा ये बेसिकली रॉड शेप्ड होता है, इसके बारे में इन्हीं प्लांट पैथोलॉजिस्ट ने बताया था, ठीक है। अब देखो बेटा इसका शेप आप लोग देख लीजिए, शेप कैसा होता है, तो कुछ इस तरीके का शेप होता है इसका, देख रहे हो आप, कुछ इस तरीके का शेप होता है बेटा। और इस वायरस में क्या होता है, आरएनए न्यूक्लिक, आरएनए क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है।
RNA, ribose nucleic acid, RNA इसमें प्रेजेंट होता है। तो इसके बाद जब इसको डिस्कवर किया गया था पहली बार, तो उसके बाद ये कहा गया कि यार जितने भी प्लांट वायरसेस हैं उन सारे प्लांट वायरसेस में जो डिजीज हो रही है वो कौन कॉज कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ आरएनए वायरस कर रहा है। कौन कॉज कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ आरएनए वायरस को कॉज कर रहा है। लेकिन उसके बाद जब बहुत ज़्यादा मतलब स्टडीज़ हुई, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने उस पर स्टडीज़ करी, तो उसके बाद फिर ये, अ, उसके बाद फिर ये आइडेंटिफाई करा गया कि नहीं, कुछ प्लांट डिजीजेज ऐसी भी हैं जो डीएनए, डीएनए वायरस कॉज करते हैं, कुछ प्लांट डिजीज ऐसी भी हैं जो डीएनए वायरस कॉज करते हैं, ठीक है। जैसे क्योलीफ्लावर मोज़ेक वायरस है, तो क्योलीफ्लावर मोज़ेक वायरस कौन में कौन सा डीएनए होता है, कौन सा न्यूक्लिक एसिड होता है, डीएनए होता है या आरएनए होता है, है ना। तो बेसिकली वैसे पर ये है कि मैक्सिमम जो वायरस, मैक्सिमम जो इन्फेक्शन है बेटा, maximum infection RNA virus cause करता है, ऑल वायरस आरएनए। हाँ, पहले ये कंसेप्शन था कि जितने भी वायरस हैं उन सभी में प्लांट वायरसेस में डीएनए प्रेजेंट होता है, लेकिन उसके बाद जब काफ़ी टाइम के बाद जब रिसर्चेज हुई तो उसके बाद कहा गया कि नहीं, सब में प्लांट वायरसेस नहीं होते, सॉरी सब में आरएनए नहीं होता, कुछ में डीएनए भी प्रेजेंट होता है। लेकिन हाँ ये है कि मैक्सिमम जो प्लांट वायरसेस हैं उनमें क्या होता है, आरएनए प्रेजेंट होता है। क्लियर? चलो हाँ बिल्कुल सीएमडी बिल्कुल। अब चलिए बेटा आगे क्वेश्चन, आगे अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। What disease is considered as a endemic in plant pathology? बेटा Plant Pathology में एंडेमिक डिजीज किसको बोला जाता है? पर्ल मिलेट ऑफ बाजरा को बोला जाता है, या फिर लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो को बोला जाता है, अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो, या फिर क्लब रूट डिजीज को बोला जाता है? बताइए बेटा। हाँ एक्सेप्ट सम वायरस डेफिनेटली। मैम जी जुनून का प्लेलिस्ट नहीं है अड्डा पर। बेटा जुनून का प्लेलिस्ट है, आपको जाना है अड्डा 24/7, agriculture Adda247। आप agriculture Adda247 सर्च करोगे बेटा, ठीक है, तो उस पर आप जैसे ही जुनून बाय हीना मैम टाइप करोगे आपको मिल जाएगा, उसमें नीचे ही प्लेलिस्ट है। अदरवाइज आप जुनून बाय हीना मैम टाइप कर सकते हो तो आपको पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसका ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना हुआ है बेटा। ओके योगेंद्र, अ, शरद, निहारिका, अमन, राजेश, बोनी झांसी, सिद्धार्थ। ओके तो ये सारे बच्चे आंसर करें हैं, डी राइट आंसर होगा। ओके तो देख लेते हैं बेटा राइट आंसर क्या होगा, तो definitely club root disease of cabbage, ठीक है। कैबेज का जो क्लब रूट डिजीज है, वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो, हाँ वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो को भी हम एंडेमिक बोलते हैं डेफिनेटली। जो नेक्स्ट इन्फेक्शन है इसका वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो, बेटा वॉट डिजीज ऑफ, अच्छा वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो जी, ये बेसिकली वॉट का इन्फेक्शन कौन कॉज करता है बताओ बेटा, वॉट का इन्फेक्शन पोटैटो में कौन कॉज करता है? ये क्या है? सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन है, सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन है जो फंगल इन्फेक्शन है, कौन कॉज करता है? इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा है बच्चों बताओ, कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा है इसके लिए? वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो कौन कॉज करता है बेटा?
बताओ। सिनकाइटियम एंडोबायोटिकम, हम्म, सिनकाइटियम एंडोबायोटिकम करता है। और जो, अ, ये club root disease of cabbage है, ये इन्फेक्शन कौन कॉज करेगा बताओ? सिनकाइटियम एंडोबायोटिकम। ये, अ, किसके लिए, अ, ये किसके लिए पैथोजन होता है? ये होता है हमारे वॉट के लिए। लेकिन आपको ये बताना है कि जो हमारा ये इन्फेक्शन है प्लांट, अ, Plant Pathology में, that is club root disease of cabbage, तो इसको कौन कॉज करेगा बताओ? हाँ, सॉइल बॉर्न फंगस है डेफिनेटली, लेकिन club root disease of cabbage का इन्फेक्शन कौन कॉज करेगा? याद नहीं, भूल गए, डेली जुनून क्लास पढ़ते हो फिर भी भूल गए। हाँ, club root disease of cabbage आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है, कौन सा है? नॉट रिमेम्बर मैम, कोई बात नहीं, ये आप लोग मुझे बताओगे ढूंढ के जुनून क्लास में, ठीक है। और जुनून क्लास में आपको आना है, जुनून क्लास में आप लोग मुझे बताओगे club root disease of cabbage कितनी बार करवाया है मैंने। एंडेमिक इन्फेक्शन है, एंडेमिक इन्फेक्शन है club root disease of cabbage, इसका पैथोजन कौन सा है, करवाया है आप लोग को। आप लोग मुझे जुनून क्लास में बताओगे 2 से 3 बजे वाली अभी, ठीक है। देखो बेटा, तो बेसिकली ये आपका एंडेमिक इन्फेक्शन है, स्पेसिफिक एरिया को कवर करता है, ठीक है, सारे एरिया को ना एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक एरिया को कवर करता है, लेकिन वहां पर पूरी की पूरी क्रॉप को खराब कर देता है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं बेटा। और what disease जो है वो दार्जिलिंग हिल्स में देखा गया था, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो बेटा, इस तरीके से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। इसमें नॉट्स यानी कि गांठें बन जाती हैं पूरी की पूरी रूट में, और गोभी जो है वो धीरे धीरे खराब होने लगती है, ठीक है। चलो अदी से नाम ही याद नहीं रहते यार, नहीं इसका तो बहुत ईजी है, इसका तो बहुत ईजी है, इसका तो नहीं है tough. Very good noon Disha, welcome in the session बेटा। प्लाज्मोडियोफोरा ब्रेसिका, बिल्कुल प्लाज्मोडियोफोरा ब्रेसिका, प्लाज्मोपारा विटिकोला, प्लाज्मोडियोफोरा ब्रेसिका, इस टाइप के नाम तो इजीली याद हो जाते हैं यार। चलो अब आगे चलते हैं बेटा। Leaf blight is a disease which is cause by the Rhizoctonia solani is which type of infection. अब आपसे पूछ रहा है कि जो लीफ ब्लाइट का इन्फेक्शन है, ओके, लीफ, लीफ ब्लाइट का जो इन्फेक्शन है बेटा, लीफ ब्लाइट का जो डिजीज है बेसिकली, इसको राइजोक्टोनिया सोलेनाई कॉज करता है। कौन करता है बेटा? राइजोक्टोनिया सोलेनाई कॉज करता है। और ये किस टाइप का इन्फेक्शन है ये आपको बताना है बच्चों। ये एयर बॉर्न इन्फेक्शन है, ये सीड बॉर्न इन्फेक्शन है, ये सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन है, या फिर नन ऑफ the above. तो राइट आंसर क्या होगा बच्चों, एक बार फटाफट से बता दो कि leaf blight of, leaf blight is a disease. Leaf blight क्या है? ये एक टाइप की डिजीज होती है और राइजोक्टोनिया सोलेनाई इसको कॉज भी करता है। Okay, soil borne, Yogendra, Rajesh, Hansa, airborne, okay, Rajesh का भी आंसर आया है सॉइल बॉर्न, ओके। राइजोक्टोनिया सोलेनाई, हम्म, निहारिका का भी आंसर आया है एयरबॉर्न, दीक्षा शर्मा का आंसर आया है ए, ठीक है। तो बेटा ये लीफ ब्लाइट की बात कर रहा है, लीफ ब्लाइट का जो ये इन्फेक्शन है बेसिकली ये इन्फेक्शन हमारा सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है।
नहीं बेटा सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है, सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन हो जाएगा। ओके मैम, आपका कोई कंप्लीट बैच है? बेटा मेरा कंप्लीट बैच जो है वो जुनून है, जुनून में आप आ सकते हो, जुनून में आप एनरोल कर सकते हो अगर आपको एनरोल करना है, ठीक है। तो वो स्पेसिफिक बैच आपको मिल जाएगा, ग्यारह जुलाई से उसकी क्लासेस भी स्टार्ट हो रही हैं, तो आप उस पर एनरोल कर सकते हो। ओके, तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सॉइल बॉर्न। ओके, तो बच्चों जैसे अगर हम लीफ ब्लाइट की बात करते हैं ना, तो लीफ ब्लाइट में क्या होता है कि आपके कुछ बंट अपीयरेंस कभी-कभी या कुछ स्पॉट्स टाइप आपको देखने को मिलता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो ये जला हुआ अपीयरेंस आपको दिखाई दे रहा है बीच बीच में, है ना, कि खराब हो रखा है, जल गया है पूरा का पूरा। तो इस टाइप का जो अपीयरेंस है बच्चों ये लीफ ब्लाइट के इन्फेक्शन में हमें देखने को मिलता है। और ये इन्फेक्शन कैसा है बेटा, सॉइल बॉर्न है। इसमें क्या होता है कि पत्तियाँ जो है वो खराब होकर के नीचे गिर जाती हैं जमीन पर, और इसका जो पैथोजन है वो सॉइल में काफी टाइम तक रहता है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो बेटा, क्रॉप रोटेशन यूज कर सकते हो, फसल चक्र, क्रॉप रोटेशन यानी कि फसल चक्र आप उसके लिए यूज कर सकते हो, आप उसके लिए प्रयोग में ला सकते हो। तो क्रॉप रोटेशन से क्या होता है बेटा, अभी आपने जो क्रॉप लगाई है उसकी दूसरी फैमिली, आपने कोई और ही फैमिली की क्रॉप लगा दी, तो वो जो पैथोजन है उसको लॉन्ग टाइम तक जब अपना खाना नहीं मिलेगा, अपना फूड नहीं मिलेगा, तो वो वैसे ही खत्म हो जाता है, ठीक है। चलिए बच्चों आगे चलते हैं बेटा। Red rot of sugar cane is which type of infection on the basis of transmission. अब आपको ये बताना है बेटा कि रेड रॉट का जो इन्फेक्शन है शुगर केन का, यानी कि गन्ने में होने वाला जो ये लाल सड़न रोग है बेटा, इस ट्रांसमिशन के बेसिस पे यानी कि फैलने के आधार पर हम इसको क्या बोलते, कौन सा इन्फेक्शन बोलते हैं। सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन हम इसको बोलेंगे, वाटर बॉर्न इन्फेक्शन हम इसको बोलेंगे, एयर बॉर्न इन्फेक्शन हम इसको बोलेंगे, या फिर सीड बॉर्न इन्फेक्शन हम इसको बोलेंगे। तो बेटा हम इसको क्या बोलेंगे, एक बार जल्दी से मुझे बता दो। On the basis of transmission हम इसको क्या बोलेंगे बच्चों, बताओ। ओके योगेंद्र मौर्य, हंसा यादव का आंसर आया है ए, ठीक है। राजेश का आंसर आया है सॉइल बॉर्न, ओके। हंसा का भी आंसर आया है डी, ठीक है। निहारिका, अखिल, ओके, ए और बी आंसर कर रही है बच्चे, ठीक है, ओके। राजेश का भी आंसर आया है सीड बॉर्न, ओके। तो चलो बेटा देख लेते हैं रेड, रेड रॉट यानी कि लाल सड़न रोग। बिल्कुल बेटा ये सीड बॉर्न इन्फेक्शन है। क्या है बेटा? सीड बॉर्न इन्फेक्शन है, ठीक है। तो ये जो सीड बॉर्न इन्फेक्शन है बेटा, red rot of sugar cane, ये इन्फेक्शन, हाँ बिल्कुल कलेक्टोट्राइकम फल्केटम इसको कॉज करता है। कौन करेगा बेटा? कलेक्टोट्राइकम फल्केटम इस इन्फेक्शन को कॉज करता है। कलेक्टोट्राइकम इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म हो जाएगा, ठीक है। और बेटा ये बेसिकली क्या है, सीड बॉर्न इन्फेक्शन है, यानी कि सॉरी ये बेसिकली आपका सीड बॉर्न इन्फेक्शन है, यानी कि बीज में पाया जाने वाला है, ठीक है। इसको अगर आप देखोगे बेटा तो इस तरीके से, इस तरीके से रेड कलर के पैचेस आपको यहाँ पर देखे जा, देखे, देखने को मिलेंगे पत्तियों के ऊपर, यानी कि लीव्स के ऊपर इस टाइप से रेड कलर के पैचेस आप यहाँ पर देखोगे। क्लियर? चलो बेटा आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है blossom and rot of tomato is caused by which one of the following. तो ब्लॉसम एंड रॉट यानी कि बीईआर भी जिसको हम बोलते हैं बेटा, ये किसकी वजह से होता है? बीईआर यानी कि blossom and rot, blossom and rot of tomato किसकी वजह से होता है? Low oxygen, zinc deficiency, magnesium deficiency, मैग्नी, सॉरी, मैग्नीशियम डेफिशिएंसी और कैल्शियम डेफिशिएंसी। तो बेटा किसकी कमी के कारण होने वाला रोग है बीईआर यानी कि blossom and rot of tomato? Very good. Yogendra Maurya, Niharika, Hansa, Yogendra, Sharad, Mohit, Rajesh, Diksha, Akhil, Hansa, ठीक है, ओके, मोहित शुक्ला, कैल्शियम, बिल्कुल बेटा राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम डेफिशिएंसी, ठीक है। तो बेटा बीईआर, बीईआर यानी कि ब्लॉसम एंड रॉट का जो डिजीज है, जो डिसऑर्डर है बेसिकली, ये बेटा किसकी कमी से होता है? कैल्शियम यानी कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी से होगा, कैल्शियम की कमी से होने वाला है। और इसमें क्या होता है बेटा, टमाटर के ऊपर की तरफ आप देखोगे तो पूरा काला रंग का हो जाता है, वो सड़ने लग जाता है, तो इसी को बोला जाता है ब्लॉसम एंड रॉट। आखिरी तरफ क्या होता है, सड़ने लग जाता है। हाँ, लो ऑक्सीजन की वजह से ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो, बिल्कुल बेटा। चलो अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा कैल्शियम आंसर हो जाएगा, कैल्शियम डेफिशिएंसी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बेटा ये रॉटिंग होने लगती है। कभी-कभी आपने देखा होगा टमाटर जब हम कभी-कभी देखते हैं ना तो टमाटर कुछ इस तरीके से, या तो पेड़ पे लगा हुआ टमाटर ऐसा होगा या फिर वो कहीं पर, अ, ज-, अ, सब्जी वाले के पास कभी-कभी हमें ऐसा टमाटर दिखाई देता है। तो समझ जाना कि अगर एंडिंग में इस टाइप से काला काला रंग का वो हो रहा है तो बेसिकली इसमें क्या हो जाता है बेटा, इसमें आपका ब्लॉसम एंड रॉट का इन्फेक्शन हो जाता है, ब्लॉसम एंड रॉट हो जाता है। और आप इसको समझ सकते हो कि कैल्शियम की कमी यानी कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी से देखा जा रहा है। क्लियर? हाँ, चलो अब आगे चलते हैं बेटा, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका dieback of citrus is cause by which one of the following. आपको ये बताना है बेटा कि जो डाईबैक है नींबू में यानी कि सिट्रस में जो डाईबैक है वो किसकी वजह से होता है? सॉइल बॉर्न फंगस होगा, वाटर बॉर्न फंगस होगा, कॉपर डेफिशिएंसी होगा या एक्सेस ऑफ बोरोन हो जाएगा। तो बच्चों फटाफट से इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए बेटा क्या होगा। डाईबैक ऑफ सिट्रस यानी कि नींबू का जो डाईबैक का, जो नींबू में जो डाईबैक है वो किसकी वजह से होता है, बताओ बेटा। आ, वेराइटीज मैं आपको अलग से करवाऊंगी बेटा, ठीक है, वेराइटीज मैं आपको अलग से करवाऊंगी, एक एक करके आप उस इन चीज़ों को याद करोगे आराम से, ठीक है। चलो ओके, राजेश का आंसर आया है कॉपर, योगेंद्र का भी आंसर आया है copper, okay, Diksha Sharma copper, Mohit Shukla, Rajni, Boni Jhansi, Akhil, king, किंगवक, दीक्षा, तरुण, मोहित शुक्ला, ओके, सारे बच्चे कह रहे हैं कॉपर राइट आंसर होगा। तो बिल्कुल बेटा इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर। और कुछ इस तरीके से आपको प्लांट में अपीयरेंस देखने को मिलता है। तो बेटा जो पेड़ होता है बेसिकली वो सूखने लगता है धीरे धीरे, और डायबैक में क्या होता है कि कंप्लीट डेथ हो जाती है प्लांट की, वो पूरे तरीके से खराब हो जाएगा, पत्तियां उसकी पीली पड़ने लगती हैं, यानी कि उसकी जो लीव्स हैं धीरे धीरे वो येलो कलर की होने लगती हैं। तो इसमें जनरली क्या होता है आपका कॉपर डेफिशिएंसी से हम इसको देखते हैं। चलो आगे चलते हैं बेटा, Identify which one of the following is a viral disease. आपको ये बताना है कि इनमें से वायरल डिजीज कौन सी है। सिट्रस कैंकर होगी, big bud of disease of tomato, anthracnose और ब्लैक रॉट ऑफ कैबेज। तो बेटा यहाँ पर आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी है जो वायरल डिजीज है, यानी कि विषाणु जनित रोग है, वायरस के थ्रू होने वाला इन्फेक्शन है। क्या वो सिट्रस कैंकर होगा, क्या वो big bud disease of tomato होगा, क्या वो एंथ्रेक्नोज होगा, या फिर वो ब्लैक रॉट होगा। तो जल्दी से बता दीजिए बच्चों राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। हम्म सिट्रस कैंकर, हाँ जेंथोमोनास, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। ओके, राजेश का आंसर आया है बी, ठीक है। शरद, हंसा, ये बच्चे भी बी आंसर करें। अखिल दवे बी, ओके। दीक्षा शर्मा, हंसा, ओके। तो ये सारे बच्चे कह रहे हैं डी, डी राइट आंसर होगा। Black rot of cabbage, okay. Himanshi का भी आंसर आया है B, okay, black rot of cabbage. तो बेटा राइट आंसर हो जाएगा आपका big bud disease of tomato, big bud disease of tomato. बेटा बिग बर्ड डिजीज जो है बेसिकली टमाटो की, ये एक टाइप का वायरल इन्फेक्शन है, ठीक है, ये एक टाइप का वायरल इन्फेक्शन है। बाकी जो है बेटा ये आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। अगर आप ये एंथ्रेक्नोज का इन्फेक्शन देखते हो फॉर एग्जाम्पल, तो एंथ्रेक्नोज क्या है, फंगल इन्फेक्शन है, राइट। एंथ्रेक्नोज क्या है बेटा, फंगल इन्फेक्शन है। Very good afternoon Vikas. Vector क्या है बेटा, वेक्टर भी बता रही हूँ, एक मिनट। देखो बिग बर्ड डिजीज जो है बेसिकली टमाटो का, ये एक टाइप का वायरल इन्फेक्शन है, यानी कि वायरस के थ्रू होने वाला इन्फेक्शन है, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पर अगर हम टोटली इसको देखें तो अगर आप सबसे पहले सिट्रस कैंकर की बात करो, ठीक है, अगर हम सिट्रस कैंकर का इन्फेक्शन देखें बेटा, तो सिट्रस कैंकर का जो इन्फेक्शन है वो बेसिकली कैसा इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है, ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। लेकिन अगर आप बिग बर्ड को देखोगे तो ये क्या है, टमाटो, टमाटो का वायरल इन्फेक्शन है जो बेसिकली लीफ हॉपर के थ्रू स्प्रेड होता है। क्या होता है बेटा, ऑलमोस्ट लीफ हॉपर के थ्रू ये स्प्रेड होता है, ठीक है। तो दोनों चीजें ध्यान रखना, वेक्टर भी इसका बता दिया, लीफ हॉपर के थ्रू स्प्रेड होगा और ये इन्फेक्शन किसके थ्रू होगा, वायरस के थ्रू होगा। एंथ्रेक्नोज एक टाइप का फंगल इन्फेक्शन है, यानी कि ये एक टाइप का क्या है, आ, ये कोलेटोट्राइकम के थ्रू होने वाला इन्फेक्शन है। तो सारी चीजें बता दी बेटा, इसको बिल्कुल ध्यान से रख, ध्यान, इसको बिल्कुल ध्यान रखना। Big bud disease of tomato, इसमें बर्ड्स क्या होती है, बड़ी बड़ी हो जाती है, ठीक है, तो इसको बोला जाता है big bud disease of tomato. ये देखो बेटा, ये देख रहे हो, इसमें बर्ड्स आपको बड़ी बड़ी दिखाई दे रही है, ये ये एबनॉर्मल ग्रोथ काइंड ऑफ आपको दिखाई देती है। तो ये बेटा वायरल इन्फेक्शन है, ये इस ये वायरल इन्फेक्शन जब भी होता है इसको लीफ हॉपर जो है स्प्रेड करने का काम करते हैं। चलो आगे चलते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन है, dash is transmitted by beetle Cyrtoma and readily and readily sap transmissible. तो बेटा ये आपसे पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा डिजीज है जो बेसिकली बीटल्स के थ्रू ट्रांसमिट होता है और ये सैप ट्रांसमिशन भी करता है। सैप ट्रांसमिशन का मतलब है जूस होता है ना, जूस, जूस के जूस जहां पर भी गिरेगा वहां पर वो डिजीज फैलना शुरू हो जाएगा। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल कि अगर किसी को कोई इन्फेक्शन हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल कि अगर कोई भी इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, टिटनेस का हो गया, किसी भी कुछ भी इस टाइप का इन्फेक्शन हो गया और वो इन्फेक्शन क्या होगा, ब्लड में भी होगा। अगर वो ब्लड कहीं पर गिर गया और उस ब्लड के ब्लड को किसी ने टच कर दिया तो वहां पर क्या होगा, उसको भी वो इन्फेक्शन हो जाएगा। तो ऐसे ही होता है प्लांट का सैप, यानी कि प्लांट का जो जूस है, अगर इन्फेक्शन प्लांट में हो रखा है वो जूस अगर दूसरे प्लांट में गिरेगा तो उसमें भी इन्फेक्शन हो जाएगा, बोलने का मतलब ये है, ठीक है। चलो स्पेक्स का, अरे मुझे लगता है अखिल को, अ, अखिल को मेरे स्पेक्स की बहुत याद आती है। अरे यार स्पेक्स मैंने टेबल पे ही छोड़ दिया, एक्चुअली अभी क्लास, अ, लेने आ रही थी ना तो उस टाइम पे भूल गए। चलो कोई नहीं, मैं जुनून क्लास में अपने स्पेक्स पहन के आऊंगी, ठीक है। आ, ओके, राजेश का आंसर आया है डी, ठीक है। निहारिका का सी आंसर आया है, Hansa Yadav B, okay. Diksha Sharma, Mohit, Vikas, okay, C answer किया, okay okay okay, yes, yellow vein okra, बिल्कुल। तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा काउपी मोज़ैक, ठीक है, cowpea mosaic. Cowpea mosaic virus जो है बेटा ये जनरली बीटल्स के थ्रू ट्रांसमिट होता है, यानी कि सिरेटोमा के थ्रू ट्रांसमिट होता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है बेटा, पूछा जाता है। ये देखो इस तरीके का इन्फेक्शन होता है ये, ठीक है, मोज़ैक पैटर्न बनाता है। चलो आगे चलते हैं, vector of citrus tristeza virus. Citrus tristeza virus के लिए वेक्टर की तरह काम कौन करता है बेटा? व्हाइट फ्लाई करेगी, एफिड्स करेंगे, बीटल्स करेंगे या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा बच्चों, एक बार मुझे फटाफट से बता दो बेटा। Vector of citrus tristeza virus, citrus tristeza का जो, अ, वायरस का जो वेक्टर होगा वो कौन सा होगा, जल्दी बता दो बेटा। राइट आंसर क्या होगा फटाफट से बता दो बच्चों। हाँ हम्म बताओ फटाफट से। और यार आज तुम लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया, ऐसा क्यों? फटाफट से सेशन को लाइक भी कर दो बेटा एक बार। हाँ, हंसा यादव का आंसर आया है बी, ठीक है। मोहित शुक्ला का आंसर आया है एफिड्स, राजेश का भी आंसर आया है एफिड्स, निहारिका का भी आंसर आया है एफिड्स। चलो देख लेते हैं बेटा। तो बिल्कुल टॉक्सोपटेरा सिट्रिडा, ये बेसिकली हमारे क्या होते हैं बेटा, एफिड्स होते हैं, ठीक है। और सिट्रस एफिड्स के थ्रू ही सिट्रस ट्रिस्टेजा वायरस जो है वो बेसिकली स्प्रेड होता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, तो जितने बच्चे एफिड्स आंसर करें उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सिट्रस ट्रिस्टेजा में कुछ इस तरीके का अपीयरेंस हमें देखने को मिलता है बेटा, कि इसमें क्या होता है, ये देखो कुछ इस तरीके का इन्फेक्शन हमें देखने को मिलता है। लीव्स देख रहे हो, ये बीच बीच में येलो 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 वेन्स में yellow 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 colour दिख रहा है। नॉर्मली ये लीव्स इस तरीके की होती है और जब इन्फेक्शन हो जाता है तो कुछ इस तरीके से हो जाते हैं। तो white white sorry yellow yellow colour जो आपको दिखाई दे रहा है ये बेसिकली क्या है, सिट्रस ट्रिस्टेजा का है। चलो आगे चलते हैं। Yellow vein mosaic of okra is transmitted by, yellow vein mosaic जो है बेसिकली ओकरा में यानी कि भिंडी में जब ये डिजीज होती है तो इसको स्प्रेड करने का काम कौन करता है बेटा बताओ? व्हाइट फ्लाई करेगी, एफिड्स करेंगे, बीटल्स करेंगे या नन ऑफ these होगा? जल्दी से बताओ बेटा। मैम लाइक कर दिया सिद्धार्थ, ओके वेरी गुड। चलो बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। और बच्चों जो भी बच्चे नए आए हैं इस क्लास में, अगर आप पहली बार आ रहे हो बेटा तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, अगर आप डिटेल में Plant Pathology और एनिमल हस्बेंड्री पढ़-, पढ़ना चाहते हो बेटा तो 2 से 3 बजे वाली मेरी जुनून क्लास में ज़रूर आइएगा, डेली होती है agriculture Adda247 पर, ठीक है। ओके, बोनी झांसी का आंसर आया है ए, ओके। अ, हंसा का भी आंसर आया है white fly, okay. Vikas Kumar, Akhil, Diksha, Himanshu, okay, ये सारे बच्चे कह रहे हैं बेमेसिया टेबेकाई, बिल्कुल बेटा राइट आंसर किया आपने, बेमेसिया टेबेकाई और जेमिनी विरिडी फैमिली को बिलोंग करता है ये वायरस, ठीक है। तो ये एक टाइप का आरएनए वायरस है बच्चों, ठीक है, जो, अ, मोज़ाक वायरस है, ये एक टाइप का आ-, आरएनए वायरस है और ये जेमिनी विरिडी फैमिली के अंदर आता है, ठीक है। और इसको ट्रांसमिट करने का काम, यानी कि इसको फैलाने का काम कौन करता है बेटा, तो व्हाइट फ्लाइज जनरली इसको ट्रांसमिट करने का काम करती हैं, क्लियर। तो बेटा कुछ इस तरीके से ये इन्फेक्शन होता है, आप इसको देख सकते हो। इसमें जनरली क्या होता है, वाइट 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 कलर बीच में वेन्स में आ जाता है, कुछ इस तरीके येलोइश कलर, और इस तरीके से मतलब बिल्कुल पूरा ऐसा लगता है कि बिल्कुल खराब सा हो जाता है पूरा स्ट्रक्चर इसका, ठीक है। तो बेटा ये था हमारा आज का सेशन। I hope आप सभी को आज का सेशन अच्छा लगा होगा। तो बेटा अगर आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती हैं और आप ये सारी चीज़ें कंसेप्ट अच्छे से डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो बेटा आप, अ, मेरे बैच में इनरोल कर सकते हो। आपको क्या करना है, अड्डा 24/7 के, अ, अड्डा 24/7 की साइट पर जाना है। गूगल पर जाओगे, addda247 आप टाइप करोगे, जैसे ही टाइप करोगे ये पूरा आपके पास ओपन हो जाएगा वेबसाइट। जैसे ही ओपन होगा बेटा वर्नाकुलर लर्निंग प्लेटफॉर्म पर जाओगे, क्लिक किया, ये पूरा ओपन हो गया। अब इसमें बेटा आप ऑल कोर्सेज पर जाओगे, ऑल कोर्सेज में गए, agriculture यहाँ पर आपने चूज किया, agriculture चूज कर दिया। Agriculture चूज करने के बाद बेटा आप यहाँ पर फाउंडेशन कोर्सेज में जा सकते हो। तो बेटा यहाँ पर आपको व्यू, अ, व्यू ऑल में जाओगे तो आपको यहाँ पर नीचे की तरफ मेरा अपना फाउंडेशन बैच मिल जाएगा, ठीक है। तो बेटा अगर आपको स्पेसिफिकली सिर्फ एनिमल हस्बेंड्री पढ़नी है, Plant Pathology पढ़नी है, अगर आप ये मेजर सब्जेक्ट भी हैं तो अगर आप स्पेसिफिकली सिर्फ इन सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझसे कह रहे थे एनिमल हस्बेंड्री के लिए, तो बेटा इस बैच में मैं आपको डिटेल सारी चीज़ें पढ़ाऊंगी। और इस बैच को आप देख लीजिए, आप बाय now पर जाना है आपको बेटा, बाय now पर जैसे ही आप जाओगे तो बाय now पर जाने के बाद आपको यहाँ पर बेटा कूपन कोड लगाना है वाई फोर फोर सेवन, ठीक है, वाई फोर फोर सेवन। जैसे ये कूपन कोड लगाओगे बेटा six, अ, six forty, अ, थ-, सिक्स फोर्टी नाइन में आपको ये पूरा बैच मिल जाएगा, ठीक है, सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ में आपको ये बैच मिल जाएगा। ओके, अ, मैम हिंदी में होगा बेटा ये बा-, अ, वे-, ये बैच इंग्लिश में ही होगा, अ, ये वाला जो बैच है वैसे बाइलिंगुअल रहेगा, ठीक है, मैं हिंदी में भी समझाऊंगी इंग्लिश में भी समझाऊंगी, ठीक है। Ma'am next, अ, नेक्स्ट क्लास टाइमिंग जो मेरी जुनून क्लास है बेटा वो 2 से 3 बजे होगी, अभी थोड़ी देर में, ठीक है, अभी थोड़ी देर में स्टार्ट हो जाएगी 2 से 3 बजे। और बच्चों जो भी बच्चे आपसे अगर आप में से अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है झारखंड एफएसओ की तैयारी कर रहा है, क्योंकि आप agriculture के स्टूडेंट उसके लिए एलिजिबल हैं, तो बेटा आपको, आप लोग अभी मेरे, मैंने एक सेशन ले रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी प्लान पे है, तो आप उसमें आ सकते हो, ठीक है, अगर आपको एक इफेक्टिव स्टडी प्लान पढ़ना है तो। बेटा ये तो है मेरा जुनून बैच। और इसके अलावा बेटा अगर आप आरआरबी की तैयारी कर रहे हो, आरआरबी एग्जाम की, तो आप agriculture पे जा करके आपको डायरेक्टली क्या करना है, आरआरबी एसओ पर जाना है। ये आपका आरआरबी एसओ का फाउंडेशन बैच है, इस बैच में आप इनरोल कर सकते हो। इसमें इनरोल करने के लिए बेटा आपको सिमिलरली यही Y four four seven coupon code apply करना है, वाई चार सौ सैंतालीस कूपन कोड आपको अप्लाई करना है, जिससे आपको आरआरबी एसओ का बैच भी मिल जाएगा। इसके अलावा बच्चों अगर आप बहुत सारे एग्जाम्स के लिए पढ़ रहे हो एक टाइम पे, ठीक है, कि जो जैसे आप एफएसएसआई के लिए पढ़ रहे हो, जैसे आप IBPS SO के लिए तैयारी कर रहे हो, और भी बहुत सारे एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो बेटा, तो आप इसी तरीके से बैच में जा सकते हो, ठीक है। मैम टीए की प्रिपरेशन कैसे करें? बे, बेटा टीए की प्रिपरेशन के लिए भी आपका बैच है। टीए के लिए आपका ये, आप सिंपली agriculture पे जाओगे, आपको डायरेक्टली यहाँ पर जाना है, एजीटीए का बैच होगा आपका यहाँ पर, ये रहा UP triple S C AGTA का बैच, इस बैच पर आप जा सकते हो बेटा। बाई नाउ पे जाओगे तो यहाँ पर आपको सेम यही करना है, कूपन कोड अप्लाई करना है वाई फोर फोर सेवन। जैसे ही इसे अप्लाई करोगे आपको मैक्सिमम ऑलमोस्ट 77% डिस्काउंट के साथ आपको ये बैच अवेलेबल हो जाएगा। आई थिंक 1200 तक में आपको ये बैच अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। अ, जो हिंदी में हो बेटा, ये UP triple S C A G T A का बैच है जो हिंदी में है, ठीक है। बाकी समझाया आपको सारी चीज़ें हिंदी में जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, इंग्लिश हिंदी दोनों में समझाया जाएगा, ओके। और बेटा अगर आप बहुत सारे एग्जाम को एक साथ टारगेट कर रहे हो तो you can go for agriculture Mahapack. आप agriculture महापैक में एनरोल कर सकते हो, आपको उसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेंगी, सब कुछ आपको अवेलेबल होगा। तो आप उसमें भी सेम कोड वाई फोर फोर सेवन को कूपन कोड लगा सकते हो और इसमें आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अ, अभी कोई बैच है जो हिंदी, बेटा यही है UP triple S C A G T A वाला है, ए जी टी ए वाला है, इस बैच में आप इनरोल कर सकते हो, ठीक है। तो बेटा ये आपके बैचेस हैं जिसमें आप इनरोल करके अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। तो चलिए बच्चों मिलते हैं आपसे आपकी जुनून क्लास में ठीक दो से तीन बजे, थोड़ी देर में आई मीन। अपना ख्याल रखिएगा, bye bye, thank you, have a nice day.